Hello friends, beginnerbox 2 के इस क्वेश्चन का पहला हिंट वीडियो फंडा क्या मैं पोस्ट कर चुका हूँ। आपने उसमें देखा होगा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको law of conservation of charge follow करते हुए ये अज्यूम करना है कि पहली बॉडी पर जितना चार्ज प्लस क्यू आया उतना ही माइनस क्यू चार्ज दूसरी बॉडी पर आया होगा, क्योंकि सिस्टम का जो टोटल चार्ज है वो कंजर्व रहेगा। तो शुरू में अगर बॉडीज़ न्यूट्रल थे यानी टोटल चार्ज ज़ीरो था तो बाद में भी वो ज़ीरो टोटल आना चाहिए। तो हमने यहाँ पे देखा ये फंडा हमें यूज़ करना है। अब हम देखते हैं फुल सोल्यूशन। आर हमें दिया हुआ है 4 मीटर, बीच का फोर्स दिया हुआ है 3.6 न्यूटन। तो वैसे इस क्वेश्चन में फंडा समझने के बाद कुछ खास बचता नहीं है, क्योंकि हम जानते हैं एफ बराबर K Q one Q two upon R square and Q is equal to N E. ये दो चीज़ें हमें काम में लेनी है दोनों पार्ट्स को सॉल्व करने के लिए। तो पहले पार्ट की बात करते हैं, तो एफ का वैल्यू 3.6, ठीक है, के का value nine into ten raise to power nine, Q one Q two multiply करेंगे, साइन अवॉइड करिए, तो Q square by R square, R कितना है आपका 4। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सारा डेटा इस तरीके से दिया हुआ है कि आप जब अंडर रूट लेंगे तो 4 का अंडर रूट क्या मिल जाएगा आपका, 4 स्क्वायर का अंडर रूट 4 मिल जाएगा। यहाँ पे 3.6 बाय 9, तो ये कितना हो जाएगा, तो देखिए ये हो जाएगा आपका 4, क्योंकि यहाँ 10 की पावर 10 है, तो यहाँ पे आपका 36 बाय 9 4 हो जाएगा। 4 का अंडर रूट क्या मिलेगा आपको 2, और 10 की पावर माइनस 10 आपको मिलेगा, तो उसका अंडर रूट आपको मिलेगा 10 की पावर माइनस 5। तो आपको यहाँ पे मिलेगा 80 माइक्रो कूलम, ठीक है, ये तो चार्ज हो गया। अब दूसरा पार्ट सॉल्व कर लेते हैं। दूसरे पार्ट में आपको एन निकालना है, तो एन कितना हो जाएगा क्यू बाय ई, तो क्यू है आपका 80 माइक्रो कूलम, सॉरी, तो 80 into ten raise to power minus six आपका चार्ज हो गया, और ई का वैल्यू 1.6 into ten raise to power minus nineteen. तो हम जानते हैं सोलह पंजे अस्सी होता है। तो यहाँ डेटा जो हमें दिया गया है वो भी बड़ा कंफर्टेबल दिया गया है। तो सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिलेगा 50 into ten raise to power thirteen. तो पहले पार्ट का आंसर 80 माइक्रोकूलम, दूसरे पार्ट का आंसर 50 into ten raise to power thirteen. Question बहुत अच्छा है क्योंकि डेटा सब ऐसा लिया गया है जो बिल्कुल NEET स्टाइल का है, जिसमें आपकी जो नॉलेज है उसे चेक किया जाता है rather than checking your calculation part. तो यहाँ कैलकुलेशन तो आप कर ही लेंगे।
Hello friends, beginnerbox 2 के electrostatics के इस क्वेश्चन में हमें दिया गया था in the given figure three point charges are situated at the corners of an equilateral triangle of side 10 centimetre. Calculate the resultant force on the charge at B, what is its direction. तो ए हमें दिया है प्लस हंड्रेड, सी हमें दिया है माइनस हंड्रेड, बी हमें दिया है माइनस हंड्रेड और हमसे बी पर जो नेट फोर्स है वो पूछा है, रिजल्टेंट फोर्स। तो देखिए क्या करना है इस क्वेश्चन में, आपका जो बी है उस पर सी के कारण क्या होगा, रिपल्शन इस डायरेक्शन में, और आपके ए के कारण क्या होगा, अट्रैक्शन, क्योंकि प्लस माइनस है इस डायरेक्शन में। तो इन दोनों के बीच का फोर्स हो गया अट्रैक्टिव, इन दोनों के बीच का फोर्स हो गया रिपल्सिव। यहाँ पे फोर्स कौन सा है, कूलम फोर्स है, K Q one Q two upon R square लगाएंगे। साथ ही साथ सुपरपोजिशन लगाना होगा नेट फोर्स के लिए, जो कि के क्यू नॉट आई वन से लेके एन तक क्यू आई आर आई का स्क्वायर आर आई कैप। तो हम इसे अप्लाई करेंगे, हमें बी पर जो नेट फोर्स चाहिए वो इन दोनों का रिजल्टेंट होगा। तो net force on B will be the vector sum of attractive force plus repulsive force. अगर अट्रैक्टिव फोर्स की बात करूं तो अट्रैक्टिव फोर्स कितना होगा, के क्यू वन क्यू टू। तो देखिए दोनों ही हंड्रेड कूलम है, हंड्रेड माइक्रो कूलम है, तो क्यू स्क्वायर हो गया। हाँ, एक प्लस है एक माइनस है, लेकिन मैग्नीट्यूड तो दोनों के सेम है ना। और डिस्टेंस कितना है, equilateral triangle है तो सभी का डिस्टेंस सेम है, आर स्क्वायर। ऐसे ही अगर रिपल्सिव फोर्स की बात करूं तो रिपल्सिव फोर्स भी कितना है, K Q square upon R square. तो इसका मतलब ये हुआ कि ये आपके दो फोर्सेज हैं जिनके मैग्नीट्यूड सेम है, और equilateral triangle में ये 60 डिग्री है तो ये एंगल कितना होगा, 120 डिग्री। तो बेसिकली ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपकी electrostatics की नॉलेज को कम टेस्ट कर रहा है और वेक्टर की नॉलेज को ज़्यादा टेस्ट कर रहा है। तो वेक्टर आप जो सोचते हैं पढ़ते वक्त के सेपरेट चैप्टर है या अलग से हम इसको पढ़ते हैं तो इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, तो इसकी इंपॉर्टेंस आप देख सकते हैं। यहाँ आपको अगर डायरेक्ट रिजल्ट याद है कि दो वेक्टर सेम मैग्नीट्यूड के जब 120 डिग्री पर लगते हैं तो उनका रिजल्टेंट भी उनके बराबर ही होता है। इसका मतलब नेट फोर्स ऑन बी जो होगा वो एक्चुअल में आपके या तो अट्रैक्टिव फोर्स का मैग्नीट्यूड कह दीजिए या रिपल्सिव फोर्स का मैग्नीट्यूड कह दीजिए, उसी के इक्वल होगा। तो के का वैल्यू क्या है, nine into ten raise to power nine, hundred microcoulomb कितना हो गया, ये टेन की पावर टू, ये टेन की पावर माइनस सिक्स, टेन की पावर माइनस फोर, स्क्वायर करेंगे तो ten raise to power minus eight. R कितना है आपका टेन सेंटीमीटर, यानी ten raise to power minus one, square करेंगे तो ten raise to power minus two. Solve करेंगे इसको।
तो ये हमें कितना मिलेगा, nine into ten raise to power three newton. अब सबसे कमाल की बात ये है कि अगर मैं आपको ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछूं, चारों option nine into ten raise to power three newton और डायरेक्शन के साथ आंसर पूछूं तो मज़ा आ जाएगा क्वेश्चन में, जो कि आपको दिया भी गया है। आंसर जो है आपका वो डायरेक्शन के साथ दिया है। फोर्स का आंसर तो हमने निकाल लिया, डायरेक्शन की बात करें अब तो मैग्नीट्यूड का आंसर निकालने के बाद डायरेक्शन समझिए। ये जो रिजल्टेंट होगा ये इन दोनों के बीच के एंगल को इक्वली बाइसेक्ट करेगा, यानी यहाँ पे ये एंगल 60 डिग्री बनेगा। सेम स्थिति आपको यहाँ देखने को मिल रही है। तो सी से ए वेक्टर की जो डायरेक्शन है वही डायरेक्शन आपके आंसर की है, रिजल्टेंट फोर्स की है। यानी ये फोर्स लगेगा और किस डायरेक्शन में लगेगा, तो ये लगेगा अलोंग सी ए। तो डायरेक्शन के साथ मिलाकर ये सवाल जो है वो अच्छा सवाल हो गया। beginnerbox सॉल्यूशन के वीडियोस के साथ ही मैं आपको क्विक रिवीजन वीडियोस भी पोस्ट कर रहा हूं मेरे इसी चैनल पे, और मेरे हर beginnerbox के सॉल्यूशन वीडियोस से पहले वो पोस्ट किया जाएगा, जिसका पर्पस आपको एक तरीके से beginnerbox को अटेम्प्ट करने के लिए तैयार करना है और आपके beginnerbox से पहले की जो थ्योरी पार्ट है उसको कवर करना है। तो प्लीज़ अगर आपको beginnerbox को करने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो क्विक रिवीजन एक्सरसाइज वीडियो देखना ना भूलें। So for that you have to like, share and subscribe my channel. Don't forget to press bell icon for notifications. और अगर आपको मेरे क्विक रिवीजन एक्सरसाइज या मेरा कंटेंट टेक्स्ट फॉर्मेट में चाहिए तो वो मेरे ब्लॉग पर अवेलेबल है, Question Nahi Banta blogspot dot com. अगर आप मुझे कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे मेल आईडी पे मेल कर सकते हैं। यही कंटेंट मैं फेसबुक पेज पर भी Question Nahi Banta पर पोस्ट करूंगा और इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं।